हेलो, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने कंप्यूटर और Laptop में English और हिंदी लैंग्वेज को बोलकर कैसे टाइप कर सकते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले मैं अपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेता हूं और उसके बाद आपने अपनी जीमेल को लॉगिन कर लेना है और जहां से गूगल ड्राइव पर क्लिक कर लेना है। मैंने ऑलरेडी गूगल ड्राइव को ओपन कर रखा है और उसके बाद मैं जहां पर न्यू पर क्लिक करूंगा और जहां से गूगल डॉक्स पर क्लिक करूंगा। उसके बाद मैं जहां टूल्स पर क्लिक करूंगा और जहां वॉइस टाइपिंग में क्लिक कर दूंगा। जहां से बाय डिफ़ॉल्ट मेरा English लैंग्वेज सेलेक्ट है। तो पहले मैं आपको English लैंग्वेज में वॉइस टू टाइप कर कर दिखाता हूँ, वॉइस टू टेक्स्ट टाइप कर कर दिखाता हूँ। उसके लिए सबसे पहले मैं यहाँ माइक पर क्लिक करूँगा और बोलूँगा हेलो फ्रेंड्स। यहाँ से मैंने अपना माइक फिर से ऑफ किया है और मैं आपको दिखाता हूँ कि ये देखिए कितनी आसानी से इसने मेरा वॉइस टू टेक्स्ट टाइप कर दिया है। ऐसे आप English लैंग्वेज को बहुत ही आसानी से बोलकर टाइप कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको बहुत सारी लैंग्वेज दी गई है जिसे आप बोलकर बहुत ही आसानी से टाइप कर सकते हैं। और मैं यहाँ से अब आपको हिंदी लैंग्वेज को बोलकर टाइप कर कर दिखाता हूँ। जहाँ मैंने हिंदी पर क्लिक कर लिया है और अब मैं जहाँ माइक पर क्लिक करूँगा और बोलूँगा और उसके पहले मैं यहाँ से इसको रिमूव कर देता हूँ। हेलो, कैसे हो आप? और ये देखो कितनी आसानी से इसने मेरी वॉइस को टेक्स्ट में कन्वर्ट कर दिया है। ऐसे आप बहुत ही आसानी से हिंदी लैंग्वेज को भी बोलकर टाइप कर सकते हैं। इसमें आपको बहुत सारी लैंग्वेज दी गई है जिसे आप बहुत ही आसानी से बोलकर टाइप कर सकते हैं। और इसे आप जहाँ से बोल्ड भी कर सकते हैं और भी बहुत सारी सेटिंग दी गई है जहाँ पर डॉक्यूमेंट क्रिएट करने के लिए। और उसके बाद आप इसको बहुत सारे फॉर्मेट में डाउनलोड कर सकते हैं, जैसे कि MS Word, PDF और भी बहुत सारे फॉर्मेट जहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। मैं जहाँ पर इसको PDF में डाउनलोड कर लेता हूँ। ये देखिए कितनी आसानी से मेरा PDF file download हो चुका है। ये देखिए, ऐसे आप अपनी लैंग्वेज को बहुत ही आसानी से बोलकर टाइप कर सकते हैं।